दोस्तों अगर आप भी भारती टीम को एक बेहतरी टीम मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा दोस्तों 31 अक्टूबर को भारत का सबसे एहम मुकाबला नियूजिलेंड के खिलाव खिला जाएगा उसके लिए सबी की निगाहें इस मुकाबले पर होंगी क्योंकि अगर इस मुकाबले में कोई भी टीम हारती है तो उनका सफर इस T20 वर्ल कप में यहीं पर समाप्त हो जाएगा लेकिन दोस्तों इस मुकाबले से पहले पाकिस्तान के कई दिगज खिलाणियों ने एक ऐसी भविशेवार्णी कर दी है जिसके बाद तो भारती प्रशंसक काफी जादा निरास नजर आ रहे हैं उचली दोस्तों बताते हैं आपको क्या कहा पाकिस्तानी दिगजों ने भारत और न्यूजिलेंड के मुकाबले से पहले भविशेवारी करते हुई लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लग रहेंगे या फिर सबसे पहले बाहर होने वाली टीम बनेंगे दोस्तों ये मुकाबला दोनों ही टीमों के लिए काफी ज़ादा एहम है क्योंकि न्यूजिलेंड और भारत दोनों ही टीमें अपना पहला मुकाबला हार के आ रहे हैं भारती टीम के खिलाडी जबरदस्त वापसी करने में विश्वास रखते हैं और वो ऐसा करते हुए भी नज़र आएंगे जब वो अगले मुकाबले में न्यूजी लेंड जैसी टगडी टीम को हरा कर ये साबित भी कर देंगे और ऐसे भी भारती टीम को तो न्यूजी इसकी टेस्ट चैंपियंशिप में भारती टीम को हरा कर खिताब अपने नाम किया था इसलिए अब भारती टीम के पास एक अच्छा मौगा होगा इन सभी हारों का न्यूजी लेंड की टीम से बतला लेने का लेकिन अब देखना ये रहेगा कि कौन सी टीम इस मुकाबले को हुए अपने बयान में कहा है कि भारत और न्यूजी लेंड के बेच खिले जाने वाले मुकाबले में भारती टीम हर हाल में ये मुकाबला हारेगी क्योंकि जिस टीम को हमारी पाकिस्तान ने इतनी बुरी तरीके से हाराया हो वो टीम न्यूजी लेंड के खिलाफ ना जाने कितनी बुरी तरीके से हारेगी, इसकी कलपना तो भारती टीम का कोई भी खिलाडी अपने सपनों में भी नहीं लगा सकता है, पूरा विश्वास है कि इस मुकाबले में भारती टीम हार कर स्वाज चखेगी, और आने वाले कई मुकाबलों में भी हार कर इस T20 World Cup से बाहर हो ज होता है, इसलिए भारती टीम के लिए अभी से T20 World Cup से वापसी करना लगभग नामुम्किन है, वही न्यूजिलेंड जैसी टीम के खिलाफ जिसके सामने तो भारती टीम ने हमेशा से ही संगर्श किया है, चाहे 2019 के World Cup के से में फाइनल की बात की जाये, या फिर 2020 में टेस्ट चैंपियंशिप न्यूजिलेंड की टीम हर बार भारती टीम से बहतर खेल का प्रदर्शन करती है, और उन्हें हटाने में काम्याव रहती है, वहीं दोस्तों इसके बाद शाहिद अफरीदी ने भी भारती टीम को कमजोर बताते हुए कहा है कि 31 अक्टूबर को जब न्यू लिगजों का बयान सुनकर आप सभी को क्या लगता है, क्या न्यूजिलेंड की टीम भारती टीम को हराने में काम्याव रहेगी या नहीं, हमें नीचे कमेंट सेक्षन में कमेंट करके ज़रू बताइएगा, और ऐसी खबरों के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे यूप चैनल